Hello Friends, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और मैं आपके लिए लेकर आया हूं Rpsc 2nd grade result से जुड़ी महत्वपूर्ण Update. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देख सकते हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर का आज का जो है ये Update है और ये किससे रिलेटेड है, ये Second Grade अध्यापक प्रतियोगी परीक्षा 2022 विषय विज्ञान के Result से रिलेटेड है। ठीक है, Rpsc के द्वारा Second Grade का जो Result है साइंस का वो जारी कर दिया है। ये प्रोविजनल Result है। ठीक है, पूरी News क्या है वो देखिए। माध्यमिक शिक्षा विभाग हेतु वरिष्ठ अध्यापक सीनियर टीचर प्रतियोगी परीक्षा 2022 के अंतर्गत विज्ञान विषय के पदों हेतु आयोग द्वारा ग्रुप सी के प्रथम प्रश्न पत्र जीके तथा द्वितीय प्रश्न पत्र विज्ञान की लिखित परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप क्रमशः दिनांक उनतीस एक दो हज़ार तेईस तथा दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार बाईस को आयोजित की गई थी। ठीक है, इसके बाद देखिए, उक्त परीक्षा के फलस्वरूप टीएसपी एवं नॉन टीएसपी क्षेत्र हेतु विज्ञापित पदों के विरुद्ध निम्नलिखित रोल नंबर वाले अभ्यर्थियों को पात्रता की जांच हेतु विचारित सूची यानी provisional list of candidates for eligibility checking में अस्थायी रूप से सम्मिलित किया जाता है। तो Second Grade के टीएसपी और नॉन टीएसपी एरिया के जितने भी अभ्यर्थी हैं जो इस भर्ती परीक्षा के अंदर शामिल हुए थे, ठीक है, उनका ये प्रोविजनल Result जो है वो Rpsc के द्वारा जारी किया गया है। अस्थायी Result है, फाइनल जो Result है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पश्चात जारी किया जाएगा। ठीक है, तो Second Grade Science result 2022 के अंदर आप देख सकते हैं कौन कौन से अभ्यर्थी जो हैं शामिल हुए थे, कितने अभ्यर्थी शामिल हुए थे, टीएसपी एरिया के, नॉन टीएसपी एरिया के, क्या Cut Off रही है वो पूरी आपके सामने है। सबसे पहले देख सकते हैं रोल नंबर टीएसपी क्षेत्र के। ठीक है, टीएसपी अनुसूचित क्षेत्र के अंदर टोटल जो अभ्यर्थी हैं जिनको इसमें अस्थायी रूप से उत्तीर्ण घोषित किया गया है वो है चौंसठ और ये इनके रोल नंबर है जो आप देख सकते हैं। ये चौंसठ अभ्यर्थियों को Second Grade विज्ञान विषय के अंदर अस्थायी रूप से उत्तीर्ण घोषित किया गया है। ठीक है, इसके बाद में अपन बात करते हैं, ये नॉन टीएसपी एरिया है, गैर अनुसूचित क्षेत्र। तो ये गैर अनुसूचित क्षेत्र के साइंस सब्जेक्ट में उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी हैं अस्थायी रूप से प्रोविजनली जो उत्तीर्ण अभ्यर्थी है उनके रोल नंबर आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आप सभी अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। आप जीवन में इसी प्रकार से और आगे से आगे प्रगति करते रहें, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। जिन अभ्यर्थियों का इसमें सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। आप मेहनत करते रहें, सही दिशा में अगर मेहनत करते रहेंगे तो एक न एक दिन आपको निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। तो ये नॉन टीएसपी एरिया के अभ्यर्थी हैं जिनको अस्थायी रूप से Rpsc second grade एग्जाम विषय साइंस के Result में जो है उत्तीर्ण घोषित किया गया है। ये आप देख सकते हैं, पूरी लिस्ट में आपके लिए लेकर आया हूँ। ठीक है, ये पूरी लिस्ट आपके सामने है। इन सभी अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके लिए काउंसलिंग जो Rpsc के द्वारा इनकी की जाएगी। काउंसलिंग का विस्तृत कार्यक्रम अलग से जारी किया जाएगा। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जब भी Update आएगी हम आपको बता देंगे। तो ये टोटल जो अभ्यर्थी हैं एक हज़ार चार सौ अस्सी हैं। नॉन टीएसपी एरिया के टोटल एक हज़ार चार सौ अस्सी अभ्यर्थियों को अस्थायी रूप से उत्तीर्ण घोषित किया गया है। इसके बाद में आगे की डिटेल देखिए। यह चयन सूची प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता सुनिश्चित किए जाने के क्रम में केवल दस्तावेज सत्यापन के उद्देश्य से है तथा यह चयन सूची वरीयता सूची नहीं है। अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की सूची दस्तावेज सत्यापन के पश्चात जारी की जाएगी। तो ये अस्थायी रूप से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की लिस्ट है। ठीक है, इन सभी अभ्यर्थियों का Rpsc के द्वारा काउंसलिंग के माध्यम से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के पश्चात जो है इनकी फाइनल जो लिस्ट है, सूची जो है वो जारी की जाएगी। ठीक है, दस्तावेज सत्यापन का कार्य काउंसलिंग के माध्यम से किया जाएगा। अतः अभ्यर्थी अपना विस्तृत आवेदन पत्र भरकर काउंसलिंग के समय उपस्थित होवें। काउंसलिंग के विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट एवं अन्य माध्यम से यथासंभव पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। तो ये सभी जो अभ्यर्थी हैं टीएसपी एरिया और नॉन टीएसपी एरिया, इन सभी अभ्यर्थियों की Rpsc के द्वारा काउंसलिंग की जाएगी और काउंसलिंग के अंदर इनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ठीक है, तो काउंसलिंग के लिए अलग से जो है Rpsc सूचित करेगी आप सभी को। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जब भी Update आएगी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। इसके बाद देखिए, आयोग द्वारा अभ्यर्थियों की पात्रता की जांच विज्ञापन की शर्तों और नियमों के अनुसार की जाएगी। पात्रता की समस्त शर्तें नियमानुसार पूर्ण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी तथा पात्र पाए गए अभ्यर्थियों में से ही नियमानुसार मुख्य चयन सूची एवं आरक्षित सूची जारी की जाएगी। तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के दौरान जो अभ्यर्थी हैं उनके विज्ञापन की शर्तों और नियमों के अनुसार उनके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे। ये जांच किया जाएगा कि वो जो अभ्यर्थी है वो विज्ञापन में जो शर्तें बताई गई हैं इस पद के लिए, इस पोस्ट के लिए, वो शर्तें पूरी करते हैं या नहीं करते हैं, निर्धारित योग्यता उनमें है कि नहीं है, डॉक्यूमेंट्स उनके सही हैं कि नहीं है। ठीक है, तो जो अभ्यर्थी काउंसलिंग के अंदर सही पाए जाएंगे उनकी जो है फिर फाइनल रूप से और मेरिट लिस्ट जो है Rpsc के द्वारा जारी की जाएगी और कुछ अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट भी जारी की जाएगी। ठीक है, इसके बाद में देखिए आप, ये है आपके सामने Cut Off मार्क्स। सबसे पहले टीएसपी एरिया के Cut Off मार्क्स क्या रहे हैं वो आप देख सकते हैं। जनरल की अगर अपन बात करें तो जनरल के अंदर जो सामान्य Cut Off मार्क्स रही है वो दो सौ तीन पॉइंट छियासी। एससी की बात करें तो एससी के अंदर जो सामान्य Cut Off मार्क्स रही है सामान्य की दो सौ तीन पॉइंट छियानवे और एसटी के अंदर सामान्य जो Cut Off मार्क्स रही है वो एक सौ छियासी पॉइंट बहत्तर, ठीक है। और ये है आपकी डेट ऑफ बर्थ की cut off marks. Date of birth की Cut Off मार्क्स का मतलब ये है, अगर आप नए हैं चैनल पर तो मैं आपको बता देता हूं कि डेट ऑफ बर्थ की Cut Off मार्क्स का मतलब ये है कि मान लीजिए एक ही कैटेगरी है, उस कैटेगरी के अंदर दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के सेम जो है मार्क्स आए हैं, ठीक है। तो अब उनमें से किसको रखा जाएगा और किसको जो है आउट किया जाएगा, उसका फिर डिसीजन जो है वो उनकी डेट ऑफ बर्थ के आधार पर किया जाएगा। ये डेट ऑफ बर्थ जो है तो इससे जो ज़्यादा उम्र के होंगे, जिनकी डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होगी उसको वरीयता दी जाएगी, बाकी अभ्यर्थियों को आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। भले उनके Cut Off मार्क्स इस कैटेगरी के अंदर आ रहे हों, इस Cut Off मार्क्स के अंदर आ रहे हों, ठीक है। इसके बाद देखिए ये है आपके सामने टीएसपी एरिया का हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब होता है क्षैतिज आरक्षण, यानी आरक्षण के अंदर आरक्षण। यानी कुछ कैटेगरियां ऐसी होती हैं जैसे मान लो स्पोर्ट्स जो खेल खिलाड़ी हैं उनके लिए अलग से रिजर्वेशन का कोटा होता है हर भर्ती परीक्षा के अंदर, विकलांग होते हैं उनके लिए अलग से कोटा होता है उनकी कैटेगरी के अंदर, ठीक है ना। तो इस प्रकार से अक्सर सर्विसमैन होते हैं उनका अपना अपने कैटेगरी के अंदर अलग से कोटा होता है, तो ये उनके लिए है, ठीक है। तो इसमें आप सब देख सकते हैं कि एनए लिखा हुआ है। एनए का मतलब ये है कि नॉट अवेलेबल, यानी जितने मिनिमम मार्क्स पास होने के लिए और चाहिए उतने मार्क्स धारण करने वाला कोई भी अभ्यर्थी जो है वो इस कैटेगरी के अंदर उपलब्ध नहीं है, ठीक है। इसके बाद में अपन Cut Off देखते हैं। ये है आपकी नॉन टीएसपी एरिया की, यानी सामान्य जो क्षेत्र है उसकी Cut Off मार्क्स क्या रही है। तो इसमें जनरल जो है सामान्य Cut Off मार्क्स रही है इसकी दो सौ छब्बीस पॉइंट पचास। ई डब्ल्यू एस की जो जनरल की Cut Off मार्क्स रही है, जनरल Cut Off मार्क्स रही है वो दो सौ सात पॉइंट चौंतीस। एस सी कैटेगरी के अंदर जो सामान्य Cut Off मार्क्स रही है वो एक सौ सतहत्तर पॉइंट अड़सठ। एस टी कैटेगरी के अंदर जो सामान्य Cut Off मार्क्स रही है वो है एक सौ पिचासी पॉइंट अट्ठाईस, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं ओबीसी। तो ओबीसी के अंदर जो सामान्य Cut Off मार्क्स रही है सामान्य दो सौ एक पॉइंट अस्सी। एमबीसी के अंदर जनरल जो Cut Off मार्क्स रही है वो दो सौ पाँच पाँच पॉइंट सत्तानवे और ये शहरिया इसके अंदर जनरल जो है cut off marks not available, उपलब्ध नहीं है। ये आपके सामने हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन यानी क्षैतिज आरक्षण, तो इसमें अक्स सर्विसमैन की जो Cut Off मार्क्स है वो आप देख सकते हैं एक सौ पैंसठ पॉइंट उनचालीस रही है, ठीक है। ये बाकी ये विकलांग वगैरह हैं, इनकी Cut Off मार्क्स आप देख सकते हैं, अलग अलग Cut Off मार्क्स रही है, तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से इनको देख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए ये आपके सामने दिया हुआ है एन ए। एन ए का मतलब क्या है मैंने आपको बता दिया। एन ए से तात्पर्य candidates not available due to minimum qualifying marks as per service rules. ठीक है, यानी सर्विस रूल के हिसाब से मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स चाहिए, ठीक है, वो किसी भी अभ्यर्थी के पास में इस कैटेगरी के अंदर नहीं थे, इसलिए वहां पर एन ए लिखा हुआ है। दूसरा पॉइंट है न्यूनतम उत्तीर्णांक में नियमानुसार छूट प्राप्त अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थियों को परिपत्र दिनांक छब्बीस सात दो हज़ार सत्रह की पालना करते हुए अनारक्षित वर्ग हेतु विचारित पदों के विरुद्ध परि-, परिणाम प्रक्रिया में विचारित नहीं किया गया है। यानी ये जो कैटेगरी एससी और एसटी, ठीक है, तो इनको अनारक्षित कैटेगरी के अंदर शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, ये आदेश छब्बीस सात दो हज़ार सत्रह का निकाला हुआ वसुंधरा राजे के टाइम पर ये परिवर्तन किया गया था कि आ, जो आरक्षित कैटेगरी है उसके नंबर चाहे मार्क्स चाहे भले ही जनरल कैटेगरी के मार्क्स के बराबर आए, लेकिन उसको उसी कैटेगरी के अंदर काउंट किया जाएगा। ठीक है, और तीसरा जो पॉइंट है, प्रशासनिक कारणों से निम्नलिखित तीन अभ्यर्थियों का परिणाम रोका गया है। ये तीन अभ्यर्थियों के रोल नंबर है, इनका Result जो है Rpsc के द्वारा प्रशासनिक कारणों से रोक दिया गया है। तो ये थी आपके लिए Rpsc second grade science result और Cut Off मार्क्स से जुड़ी Latest Update. इसी प्रकार की Update पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।